बिहार में अब एक नई पार्टी के साथ एक नए इंसान बिहार की राजनीति में अब आ रहे हैं। आपको बता दें कि भारतीय जन परिवार पार्टी की शुरुआत होने वाली है बिहार में, जिसको लेकर जो कहा जा सकता है कि चुनाव आयोग तक नाम चला गया है। हमारे साथ बात करने के लिए भारतीय जन परिवार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनसे बात करते हैं कि सर, आपने बिहार में एक नई पार्टी का गठन किया है, क्या उम्मीदें हैं?
सर, हमने भारतीय जन परिवार पार्टी जो चुनाव आयोग ने मुझे जो है पाँच तारीख को मतलब नाम का अप्रूवल किए हैं और मेरा जो है सो नाम, मेरा पार्टी का नाम है बीजेपीपी, मैं उसका राष्ट्रीय अध्यक्ष पृथ्वी कुमार माली। मैंने पार्टी खोलने का मेरा एक ही उद्देश्य था कि गरीब, वंचित, शोषित, शिक्षा, बेरोजगारी, ये सबको मतलब जितनी है उसको मैं बिहार से ख़त्म करने का एक नया जोश के साथ मैं आया हूँ।
पृथ्वी जी, एक सवाल है कि पंद्रह साल से एनडीए का शासन चल रहा है, लगातार कई बातों को लेकर सवाल खड़े होते हैं एनडीए पर, क्योंकि जिस तरीके से देखें कि बिहार में एक तरीके से काफ़ी ज़्यादा महंगाई बढ़ गई है, भ्रष्टाचार बढ़ गया है। कई बार देखा गया है कि जो विपक्ष है वो कहता है कि बिहार में अफसरशाही का सरकार है। क्या लगता है, ये बातें सही हैं?
देखिए, आपने पंद्रह साल के बात की, इससे पहले पंद्रह साल के बात आपने नहीं, हमने हाँ आप पंद्रह साल के बात की, हमने तीस साल के बात करता हूँ। तीस साल में अगर हर पार्टी, मतलब दो पार्टी की सरकार रही है तीस साल में, आप लोग को भी जानकारी होगा इस बार, अगर एक एक परसेंट काम करते तो तीस परसेंट काम होता। मैं सौ परसेंट नहीं कह रहा हूँ, आपके चैनल के माध्यम से सिर्फ मैं साल का एक परसेंट का बोल रहा हूँ। अगर एक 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 परसेंट काम करते तो तीस परसेंट होता, और डेढ़ डेढ़ परसेंट काम करते तो पैंतालीस, और दो करते तो साठ। आप बताइए, अगर हमने एक परसेंट काम करते आज तीस होता तो बिहार की बेहतर होता सुविधाएँ। आप बताइए, उन्होंने साल में एक परसेंट काम करने के भी तीस साल में काम नहीं हुआ। तो आप बता सकते हैं कि बिहार में क्या काम हुआ और पॉलिटिकल पार्टी ने क्या काम किया और क्या नहीं किया। तो मेरी भारतीय जन परिवार पार्टी ऐसा काम नहीं करेगी। जब सरकार में आएगी तो सौ के सौ परसेंट काम करेंगे। और मेरे युवा भाई जो हैं, जो बेरोजगार हो गए हैं तीस साल से, मैं एक साल की बात नहीं करता हूँ, तीस साल से जो बेरोजगार हैं, भारतीय जन परिवार पार्टी हर एक युवा को हाथ पकड़ के रोजगार देने का काम करेगी।
एक और सवाल है पृथ्वी जी, आपने कहा कि रोजगार देगी बिहार में, तो जो सत्ता है वो भी तो कह रही है उन्नीस लाख रोजगार देंगे, उस पर क्या कहेंगे?
करनी और कथनी में बहुत अंतर है। अगर उसने ठीक बात है, आपने बोले थे उन्नीस लाख और बोले थे दस लाख और बोले थे बीस लाख, दो करोड़ की भी बात आई थी। अगर आप रोज़गार देते तो दे दिए होते ना। कभी आपकी मंशा और नीयत ही नहीं रही कि भारत के युवाओं को रोज़गार दे।
और मेरी मंशा और नीयत बयां कर रही है कि हम तो बोले ना, अगर मेरी सरकार आई तो छः महीने के अंदर में हर युवा को हाथ पकड़ के खुद रोज़गार देने का काम करेगी भारतीय जन परिवार पार्टी।
सर, एक आखिरी सवाल है, आपने कहा कि आपकी सरकार आएगी, बिहार में अभी दो जगहों पर उपचुनाव होने हैं, क्या वहां पर आपके कैंडिडेट उतरेंगे?
जी, एक मेरा कुशेश्वर स्थान जो मेरा खुद गिरी जिला है, ठीक है, सॉरी गिरी घर है वहाँ पे विधानसभा, मैं कुशेश्वर से आता हूँ, ठीक है। उसके बाद एक जो है मेरा जो है तारापुर है, दोनों जगह से मैं अपना कैंडिडेट उतारने का काम करेगा। भारतीय जन परिवार पार्टी दोनों जगह से अपनी कैंडिडेट उतारेगी और आने वाले दिनों में दो सौ तैंतालीस सीटों पे अभी से ही जोर जोर लगा दिए।
आपने कहा कि कुशेश्वर स्थान और दरभंगा जो आपका गृह जिला है, तो दरभंगा की कई सारी ऐसी दिक्कतें हैं जिसको सरकार के सामने उजागर कई बार किया गया है लेकिन पूरा नहीं हुआ है। दरभंगा में बाढ़ की सबसे ज़्यादा स्थिति हो जाती है, बाढ़ में कई बार ऐसा हुआ है कि जो ट्रेन का परिचालन है वो भी बंद हो जाता है, इसको कैसे देखते हैं सर?
दरभंगा तो सर दूर की बात हो गई, अभी पटना मैंने कल जो है सो पीएमसीएच पीएमसीएच का मैंने दौरा किया था, वहाँ पे जाके देखिए आप क्या हाल हो गया। और दरभंगा तो हम बहुत दूर है यहाँ से, ठीक है। तो आप लोगों का मैं यही कहूँगा कि चाहे कोई भी जगह हो, मेरा काम है विकास, फर्स्ट विकास और लास्ट में भी विकास। विकास को मैं अहम मुद्दा मान के चलूँगा।
तो हमारे साथ पृथ्वी जी थे जो भारतीय जन परिवार पार्टी के संस्थापक हैं या यूँ कह लें कि राष्ट्राध्यक्ष हैं, दरभंगा ज़िले से आते हैं और सरकार बदलने की बात कर रहे हैं। और साफ तौर पर इनका कहना है कि अगर इनकी सरकार आती है तो लोगों तक रोजगार दिया जाएगा। बिहार में पिछले 30 साल से जो बिहार को बर्बाद किया गया है, चाहे वो अलग-अलग पार्टियों के साथ हो, चाहे वो एनडीए हो, चाहे वो महागठबंधन हो, उन सब चीज़ों से दूर हटकर एक नई बिहार का गठन करेंगे। कैमरा पर्सन अमित के साथ मैं उत्कर्ष, Dtv Bharat, Patna.